सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को सबसे पहले वीडियो अपडेट पाने के लिए देखे प्रेंट सब्सक्राइब कीजिए अपने इस वीडियो में बात करेंगे सारे किजिए इंपोर्टेंट है आपके आने वाले एक्जाम में पूछे जा सकते हैं तो देखे आज का पहला किजिए पक्सियों को उड़ने की जो परकिरिया होती है उसको किस नाम से जानते है तो पक्सियों के जो उड़ने की किरिया होती है उसको किस नाम से जानते है पक्सियों के उड़ने की जो परकिरिया होती है उसको ब्रेलिंग के नाम से जानते है उसका निर्धारण कब किया गया था 1994 में किया गया था Durand पिद्दल हुआ में किस गेश की उपस्त께 कारण बदरंग हो जाता है जो पितल जो हुआ है वो हवा में कौन सी गेस की उपस्तिती के कारण उसका जो रंग है वो खराब हो जाता है तो कौन सी गेस के कारण ऑक्सीजन गेस के कारण जो पितल है उसका रंग है वो हवा में बदरंग हो जाता है देखें नेक्स कुछन किसकी परत बनने के कारण चां से दूर की जा सकती है पानी की इस्थाई जो खटोरता है वो पोटेशियम पर मेगनेट को डालने के बाद में खटोरता को दूर किया जा सकता है देखे नेश्ट कुछन है दोनी की परबलता किस पर निर्बर करती है तो दोनी की परबलता होती है वो किस के ओपर निर्बर करत तो I am क्या होगा, इस क्यूसन का right answer होगा next question है, calcium, aluminate तो calcium, silicate का किस नाम से घानते है? तो calcium, illuminate और calcium, silicate है, उसके मिस्रण को किस नाम से जानते है? cement के नाम से जानते है, अगर आपको exam में इस तог़सन पूठ नाम से जानते हैम कि cement है, वो किसibenद का मिस्रण टा है? तो किसका मिसरन होता है केलसेम एलुमिनेट का और केलसेम सिलिकेट का मिसरन होता है सिमेंट इन दोनों से मिलकर आपकी जो सिमेंट होती है वो बनी हुई होती है देखें, नेश्ट कुछना है, शेव को दांतों से काटने के लिए किस परकार के दांतों का प्रियोग करता है यानि कि शेव को अपन आगे वाले दांतों से काटते हैं तो उन आगे वाले दांतों को करिंतक दान के नाम से जानते हैं तो सेव को काटने के लिए कौन से दांतों का प्रियोग करते हैं, अपन करंतक दांतों का प्रियोग करते हैं, कौन से दो रंगों को मिश्रित करने से हरा रंग तयार होता है, तो हरा जो रंग होता है वो कौन-कौन से रंगों को मिश्रित करने के उपरांत प्राप्त होता है नारंगी और बेंगनी रंगों का मिश्रन होता है नारंगी और जो बेंगनी रंग होते हैं उनका मिश्रन होता है आपका हरा रंग मलेरिया संबंदित है मलेरिया किसे संबंदित है मलेरिया जोर से संबंदित है मलेरिया क्या है एक बुखार का नाम है मलेरिया क्या है जोर से संबंदित है रक्त सरकरा स्तर को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है तो रक्त की जो सरकरा स्तर है उसको नियंतिर्ट करने वाला रक्त की जो सुगर है उसको कंट्रोल करने वाला हार्मोन कौन सा होता है आपका इंसुलीन हार्मोन होता है जो रक्त की जो सरकरा होती है उसको नियंतिर्ट करता है उसको कंट्रोल करने का कारिये करता है इंसुलीन हार्मोन देखें नेश्ट कुछने केलसियम हाइड्रोकसाइड का प्रियोग करके मोर्टार के प्लास्टर का निर्मान किया जाता है इसे किस नाम से जाना जाता है तो केलसियम हाइड्रोकसाइड का प्रियोग करके मोर्टार के प्लास्टर का निर्मान करते है इसे किस नाम से जानते हैं चुना जल के नाम से इसको जाना जाता है देखे नेस्ट किसना फाइलेरिया रोग किस के कारण होता है तो फाइलेरिया रोग होता है वो किस के कारण होता है देखे फाइलेरिया रोग होता है वो किस के कारण होता है मनिशे की अहार नाल के किस भाग में कोई भी एंजाइम नहीं पाय जाता है तो जो गरशी का भाग होती है आपकी जो अहार नाल होती है अहार नाल का जो गरशी का भाग होती है वहाँ पर कोई भी एंजाइम नहीं पाय जाता है तो गरशिका में कोई भी enzyme नहीं होता है नेश्ट कुछना अमास्य की दिवार में कौन सा enzyme निकलता है तो अमास्य की जो दिवार होती है उससे कौन सा enzyme निकलता है गेस्ट्रीन enzyme है वो निकलता है अमास्य की जो दिवार होती है उससे कौन सा enzyme निकलता है गेस्ट्रीन एंजाइम निकलता है देखें नेश्ट कुछना किसी संग की जातियों की संक्या सबसे अधिक है तो किसी संग की जातियों की संक्या जो सबसे अधिक है आर्थो पोड़ा है वो जातियों है उस संग की संक्या है वो सबसे अधिक है देखें, next कुसी ना मनुष्य के रक्त चाप को किसे धमनीशे मापा जाता है। तो मनुष्य का जो रक्त चाप होता है, ब्लड प्रेसर होता है, उसको कौनशी धमनी से मापा जाता है, बेंक्रियल धमनी से मापा जाता है, देखें नेश्ट कुसने केलकुलस के आविसकार है, तो केलकुलस है, उसके आविसकार को है, आईजेन न्यूटन है, आईजेन जो वो kya है आपकी calculus के आविसकार है, देखें, रिखें रीष ह्यू snipe किसका रूपा आंत्रण है तो जो सकरकंद है wysका रूपाइंत autumn है जड़ का रूपा आंत्रण है यान् Sounds के जड़ का रूपा आंत्रण है 24 चुना aids के विषानू किसे नष्ट कर देते हैं हैं तो दिखेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर कीजिए जो भी कंपेटिशन एजाम की त्यारी कर रहे हैं और आप भी तक हमारे चैनल के नए मैमान है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जुरू प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्तों सब्सक्राइब